हाँ हाँ बैठिए बैठिए नमस्ते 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 तो आप इनके पिता जी है जी जी हम इनके पिता जी ही है हाँ तो हमें आज इसके बारे में आपसे बहुत जरूरी बात करनी है जी जी कहिए सर जी आपका लड़का एक नमबर का बत्तमीच कमीना है इसकी अरको तो सु तंग आ गया हूँ मैं आसा क्या कर दिया इसने क्या कर दिया इसने जराज का चेहरा तो देखिए इससे मासुन तो सुवर लगते हैं अभी तिन दिन पहले की बात है इनके मैथ की गलास में मैंने सारे बच्चों से एक आसान दसावाल पुछा कि फाइंड एक्स सभी बच्चे लगे हुए थे एक्स की वेल्लू फाइंड करने में लेकिन उसी बीच ये मेरे पास चुपके से आता है और मेरे कान में बोलता है सर वो तो बेवफा निकली उसकी बात छोड़िये हेलो हाँ हाँ हमी ने फोन किया था लिखो साड़े तिन समोसा चा बर्गर तीन जलेवी एकदम चटनी मारके और चार पिज्जा अरे नई नई हमको पता है अब होस्पिटल से बोल रहे हो होटल में हमने फोन थोड़ी न मिलाया है हम बता रहे हैं कि यही सब खाखा के हमारे पापा बिमार हुए है और सर बहुत अर्जेंट एक अम्बूलेंस मत भेजिएगा हाँ क्योंकि हम चाहते हैं कि बुड़ा मर जाए क्योंकि जायदाद मिल जाएगी न हमको का कह रहे हो तोरे जैसा लाउंडा किसी को ना मिले तू अपना नाम बता बे अगले जनम में तेरे पेट में से सुवर का बच्चा निकलेगा साले साले फट जाएगा तू बिच रास्ते में बम की तरह और हाँ सुन तेरे को तो आखरी बाद बताना ही भूल गया कान खोल के सुन ले फोन रख साले आपने जिद्दी सुवर की कहानी सुनी है नहीं तुमने सुनी है नहीं एक जिद्दी सुवर था उसका मालिक उसको पिंजरे में रखता था लेकिन वो जिद्दी सुवर जैसे तैसे पिंजरे के पीछे से बाहार आ जाता था मालिक परेसान रखे वो पीछे से बाहर आ जाए फिर रखे फिर बाहर आ जाए एक दिन मालिक परिसान हो गया वो उस सुवर को काट के बना के खा गया लेकिन वो जिद्धी सुवर था वो फिर अपने मालिक के पीछे से बाहर आ गया यही है वो सुवर अच्छा आप ही बताईए अगर एक बच्चे को पिसाब लगता है तो बाकी दो इसके पीछे क्यों जाते हैं इसका धोने हाँ सर आप एकदम सही बोल रहे हैं ये एकदम बिगड़ गया है घर पर दिन भर मोबाइल में लगा रहता है पूछो तो कहता है पढ़ाई कर रहा हूँ क्यों जी मोबाइल में क्या खेलते हो खेलते नहीं है पढ़ते है ये दखो ये है यू डिक्सनरी एप इसमें आप कोई भी इंगलिस का वर्ड लिखो ये आपको तुरंत उसका हिंदी मतलब बता देगा और यही नहीं अब इसके सेंटेंस स्कैनिंग फूचर से आप किसी भी इंगलिस सेंटेंस को स्कैन करके उसका हिंदी में तुरंत मतलब जान सकते हैं और यही नहीं अब तो आप हिंदी सेंटेंस को भी स्कैन करके उसका इंगलिस से मतलब जान सकते हैं जैसे ये देखो हाँ ये यूडिक्सनरी तो कमाल का है हमको कल क्लास के बाद सेयर कर देना अरे सर ये बस थोड़ा से सरार्ती हो गया है नहीं तो हमारे खांदान में सभी ने कुछ ने कुछ बड़ा ही किया है अरे आपको पता है हमारे जो पिता जी थे यानि इसके दादा जी अरे वो किरकेट के मास्टर थे मास्टर बैटिंग करते थे बालिंग अरे बैटिंग बालिंग कुछ नहीं पीच जब सुखा रहता था न तो ऐसा सुसू करके उसको गीला करते थे कि जब उसके अंदर स्टंप गाड़ों तो तीन-तीन साल तक बाहर नहीं आता था हमारे पिता जी का मतलब एक दम फायरी सुसू था अरे बहुत फेमस थे उस जमान नियो मुत्रिलाल जी अच्छा और आप क्या करते हैं? अरे आपको पता नहीं हम पहले राइटर थे फिर हमने जब यह पिच्चर लिखी ना, टाइटेनिक उसके बाद हमने राइटिंग छोड़ दिया क्यों? राइटिंग क्यों छोड़ दी? वो पिच्चर तो हीट हुई थी क्योंकि उस पिच्चर में इतने सारी लोग डूपके मर गए ना हमने बोला बहुत गलत काम है यह इसलिए हमने छोड़ दिया पिच्चर आइटिंग करना और टाइटेनिक से पहले भी हम बहुत बढ़िया बढ़िया फिलम की कहानी लिख चुके हैं लेकिन कभी रिलीज नहीं की उस पिच्चर काहे रिलीज को नहीं किया अरे रिलीज कर देते तो सहर में आशुओं का सालाब आया था बुढ़ों से लेकर बच्चे तक सब रोने लगते काहे ऐसा क्या लिख दिया था आपने देखिए क्या होता है एकदम emotional situation है देखिए आदमी ऐसा बेड़ पे लेटा हुआ है और अपना आखरी सास गिन रहा है और उग गिन नहीं पाता क्योंकि मैच्स में उग कमजोर है और मर जाता है कैसा लगा? का हो गया वा सर जी? सर जी लगता है सर भी मैच्स में कमजोर थे कोई बात नहीं हम आप सब तक फिर लोटेंगे एक नए मीटिंग में अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो का दूसरा पार्ट भी बनाया जाये तो प्लिस इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें और हाँ यू डिक्षनरी को डाउनलोड करना मत भूला लिंक डिस्क्रिप्शन में है ओर आपकशन बनाया जपले मत भी बनाया जार्ट दोड़ाई इसाथ को तवाते है चाहते है